नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता और इस वक्त बड़ी खबर आ रही है। UP के पूर्व सीएम अखिलेश यादव के काफिले में बड़ा हादसा हो गया है। हरदोई में अखिलेश यादव के काफिले में मौजूद गाड़ियां आपस में टकरा गई हैं। इस हादसे में कई लोग जख्मी हुए हैं। सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव एक शादी समारोह में शामिल होने जा रहे थे, तभी उनके काफिले में मौजूद गाड़ियां आपस में ही टकरा गई। इस हादसे के बाद वहां पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। हालांकि दुर्घटना में अखिलेश यादव की गाड़ी पर कोई भी खरोंच नहीं आई है और उन्हें सकुशल अपने तय कार्यक्रम के लिए रवाना कर दिया गया। जानकारी के मुताबिक यह हादसा फरहत नगर रेलवे क्रॉसिंग के पास हुआ है। काफिले में मौजूद कई गाड़ियों के आपस में टकराने के बाद कई वाहन बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए। हादसे के बाद तुरंत एम्बुलेंस बुलाई गई और कई घायलों को अस्पताल भेजा गया। इसके बाद अखिलेश यादव कार्यक्रम स्थल के लिए रवाना हो गए। अखिलेश यादव को हरदोई के बैठापुर गांव में एक निजी कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचना था। खबरों के मुताबिक जब अखिलेश का काफिला हरदोई की सीमा में प्रवेश हुआ तो बड़ी संख्या में समर्थक उनके स्वागत के लिए पहुंचे और उनके काफिले के साथ जुड़ते गए। गाड़ियों की तेज रफ्तार और ओवरटेकिंग की वजह से हरदोई में कई गाड़ियां आपस में भिड़ गई। गनीमत रही कि एक्सीडेंट के समय गाड़ियों के एयरबैग खुल गए, जिसकी वजह से एक बड़ा हादसा टल गया। इस हादसे में कुछ लोग गंभीर रूप से भी घायल हुए हैं। हालांकि काफिले में आगे चल रही पुलिस ने अखिलेश यादव की गाड़ी को सकुशल मल्लावा और फिर माधोगंज में स्वागत कराने के बाद बिलग्राम की तरफ रवाना कर दिया। सभी घायलों का इलाज चल रहा है। अब इस हादसे को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, जरूर हमें बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।